नमस्कार। अगर आपकी राशि Aries यानी मेष या Libra यानी तुला है तो अगले ढाई महीने लगभग 20 अगस्त से लेके 30 अक्टूबर तक आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाले हैं। ये वो समय है जब आपकी जीवन में बड़े-बड़े उतार चढ़ाव या बड़े-बड़े इवेंट होने वाले हैं। आपको अगले ढाई महीने थोड़ा सावधान रहना चाहिए और इसका कारण सिंपल है, राहु Aries में है और केतु Libra यानी तुला में है। अगर राहु Aries में है और राहु Aries की शुरू की डिग्रियों में आने वाला है, यानी राहु का रिजल्ट तीन डिग्री के आसपास, जब राहु मेष राशि में तीन डिग्री के आसपास होगा और जब तक मेष राशि को क्रॉस नहीं करेगा, इसका मतलब यह है कि राहु उल्टा चलता है। राहु जब इस राशि में आया था तो थर्टी डिग्री से शुरू हुआ था और वो घटते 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 थ्री डिग्री के आसपास जब आएगा तो उसका रिजल्ट एकदम इंटेंस हो जाएगा। मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूं कि इस सत्ताईस डिग्री को चलने में राहु ने जितना भी एक्सपीरियंस लिया या आपको दिया, उसका एम्पावरमेंट, उस, उसने जो एनर्जी गेन करी, उसका सारा रिजल्ट वो इस जाते वक्त इन दो राशियों पे फुल फोर्स के साथ थ्रो करेगा। राहु थ्रो करेगा Aries पे, केतु थ्रो करेगा Libra पे। और इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है, जब राहु Aries में से जा रहा होगा, यानी आखिरी ये, ये जो मैंने आपको अभी समय बताया, इस बीच में, इस बीच में एक सोलर और लूनर एक्लिप्स भी आ रहा है, यानी सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण भी इन्हीं दिनों में हो रहा है। अक्टूबर के मिड में एंड एंड में सोलर एंड लूनर दोनों तरह के एक्लिप्स आ रहे हैं। इन दोनों तरह के एक्लिप्स का होना, और ध्यान रखिए ये तीसरा एक्लिप है और लास्ट एक्लिप है लास्ट इन राशियों में। इसके बाद इन राशियों में ग्रहण अगले अठारह साल नहीं पड़ने वाला है। लेकिन प्राइमरीली कि इन राशियों में क्योंकि ग्रहण पड़ रहा है और राहु केतु अपनी फुल फोर्स के साथ काम करेंगे, तो इन राशि के जातकों को जिनका चंद्रमा Aries में है या किसी का लग्न Aries है या किसी का मून या चंद्रमा Libra में है या किसी का लग्न सात नंबर Libra है आपके बर्थ चार्ट में, उन दोनों तरह के जातकों को इस बात का खास ख्याल रखना है। ये वो समय होगा जब आपको ज़्यादा you know aggression नहीं दिखाना है, रिएक्शन नहीं देना है। आपको जब भी ड्राइव करना है तो केयरफुली ड्राइव करना है, विद फुल सेफ्टी करना है। अगर आप टू व्हीलर चला रहे हैं तो हेलमेट पहन के चलाइए, अगर आप फोर व्हीलर चला रहे हैं तो आपको सीट बेल्ट लगानी चाहिए। ये बातें मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि सावधानी ही सबसे बड़ा बचाव है। ये वो समय होगा जो अनसर्टेनिटी का समय होगा। अगर यही राशियां आपकी कुंडली में टेंथ हाउस में पड़ रही हैं तो ये ढाई महीना आपको समझना होगा कि ये ढाई महीना आपके करियर में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। इसका मतलब ये है कि जब राहु Aries से निकल रहा होगा, यानी आखिरी के दो ढाई महीने, और केतु जब Libra से निकल रहा होगा, आखिरी के दो ढाई महीने, हर एक पर अपना असर डालेंगे। लेकिन जिसका चंद्रमा Aries या Libra में होगा उन पे असर शारीरिक रूप से, फिजिकल रूप से आएगा, इमोशनल आएगा, हेल्थ रिलेटेड चैलेंजेस हो सकते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि बाकी राशि वाले ऊपर इनका असर नहीं आएगा। हो सकता है किसी के लिए बहुत अच्छा रिजल्ट हो। किसी की कुंडली में राहु और ये राहु केतु जो है वो योग कारक प्लेनेट हो, तो हो सकता है उनके लिए करियर में एलिवेशन का समय हो। हो सकता है बहुत सारे लोग इसमें प्रॉपर्टी भी परचेज करने वाले हैं, करेक्ट। बहुत सारे लोग अचानक शेयर मार्केट में पैसे कमाने वाले हैं, बिकॉज इसका संबंध आपके फिफ्थ हाउस से आ रहा है और वो अगर अच्छा रिजल्ट दे रहा है तो आप अचानक शेयर मार्केट से पैसा कमा लेंगे। और अगर फिफ्थ हाउस से आ रहा है और ये खराब है तो अचानक शेयर मार्केट में लॉसेस हो जाएंगे। तो आपको इन बातों का ध्यान रखना है। बात नंबर एक, आपकी कुंडली में कौन से हाउस से राहु और केतु जा रहे हैं, यानी कुंडली में Aries कहाँ पड़ रहा है और Libra कहाँ पड़ रहा है, इन दो तो इन दोनों चीजों को देख लीजिएगा। दूसरा, क्या ये दोनों प्लेनेट आपके लिए योग कारक हैं? अगर ये योग कारक है तो फायदा देंगे, अगर ये अच्छे हैं तो फायदा देंगे, अगर ये खराब है तो नुकसान देंगे। तो वो लोग जो ये जानते हैं कि मेरा राहु या केतु अच्छा है या इसने मुझे हमेशा अच्छा रिजल्ट दिया है, या आपकी कुंडली में Aries साइन अच्छी जगह पर है और Libra साइन अच्छी जगह पर है और ये प्लेनेट भी आपके लिए खराब नहीं है, तो तैयार हो जाइए, उनके लिए गोल्डन समय है। लेकिन मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, जिसका चंद्रमा Aries में है या लग्न Aries है, या जिसका चंद्रमा Libra में है या लगन Libra का है, उन लोगों को विशेष सावधान रहना पड़ेगा अपनी मैरिड लाइफ में, अपने करियर में, अपनी हेल्थ में। इन सब चीज़ों का ध्यान रखिएगा, ओवर रिएक्शन मत दीजिएगा, थोड़ा कूल एंड काम रहिएगा। ये समय वो होगा जब आपका पेशेंस ही आपको बाहर ले पाएगा। भगवान की भक्ति और मंत्र जाप ही इसका उपाय है। आपको इन बातों का ध्यान रखना है ताकि आपके ऊपर इन इस ट्रांजिट का खराब असर ना हो और आपका समय अच्छा निकले। धन्यवाद, नमस्कार।